Hello my friend, welcome to cryptonic one. बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका। दोस्तों आज एक क्रिप्टो का जेम लेके आया हूं आपके सामने और I hope कि मुझे ऐसा लगता है कि वो जेम बहुत अच्छा एक रिटर्न दे देगा। उसका नाम है दोस्तों VMPX। VMPX token के बारे में बात करेंगे। VMPX जो token है वो कितना जा सकता है, क्या ये एक बहुत बढ़िया token हो सकता है, क्या इसके अंदर मल्टीपल एक्स हो सकते हैं। देखो दोस्तों, इसकी जो ब्लॉकचेन है, मतलब इस token से रिलेटेड, मतलब इस ये token तो BRC और ERC 20 के ऊपर जो है से रिलेटेड है, लेकिन इसका जो ऑनर है jacklevin, इसके बारे में दो तीन वीडियो मैंने बनाए हैं ऑलरेडी। अगर किसी को जाके देखना है तो VMPX या jacklevin के बारे में दो तीन वीडियो आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, आपको केवल लिखना है cryptonic one VMPX, cryptonic one जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे, और VMPX लिखना है, that's it. तो यहाँ पे दो वीडियो आ जाएंगे। तो दो वीडियो देख के आपको काफी हद तक ये आइडिया हो जाएगा कि VMPX किसका token है और वो मतलब क्या काम कर सकता है फ्यूचर में। VMPX की वेबसाइट के ऊपर है और इस वेबसाइट का जो URL का जो नेम है वो है not so fast dot X Y Z. तो इस वेबसाइट के ऊपर जिसकी फोटो लगी हुई है उसका नाम है jacklevin, और ये जो बंदा है ये फाउंडर है VMPX token का। ऐसे ही काफी सारे token इसके हैं ऑलरेडी, जैसे xencrypto, वो भी इन्हीं का ही token है। और इसके अलावा जो x1 blockchain लेके आ रहे हैं ये मार्केट में, अब ये कब तक आएगी, मे बी जो हाल्विंग के आसपास ये रिलीज कर देंगे। और उसका जो प्राइस है और xen का जो प्राइस है वो कहीं ना कहीं रिलेटेड है, वहां पे xen इकोसिस्टम के अंदर का, काफी उछाल देखने को मिल सकता है। उसमें से एक token है VMPX। एक्चुअल में जो इसका जो USECASE क्या है काफी लोगों को पता नहीं है, बस वो ये जानते हैं कि ये जो है xencrypto से रिलेटेड इनकी एक, एक token है, that's it. इसका USECASE क्या है ये पता नहीं है काफी सारे लोगों को। तो मैं आज अपने वीडियो में आपको ये बताने की कोशिश करूंगा एक्चुअली जो इनका क्या मकसद है। BRC 20 और ERC 20 के ऊपर इनके दो token हैं और इनका मकसद क्या है, ये चीज इन्होंने दो token क्यों बनाए और इन ये फ्यूचर में कितना आगे जा सकता है token. तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं काफी सारे होल्डर हैं, वो होल्डर भी मैं ब्लॉकचेन पे ले जाके आपको बताऊंगा। कुछ जो होल्डर हैं वो ERC 20 के ऊपर है और कुछ जो होल्डर हैं वो BRC 20 के ऊपर है। अब इन्होंने दो token बनाए लेकिन इनका कोई USECASE नहीं, कहां पे यूज होंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा। तो मैं आपको बता दूं कि इनका जो token है वो क्या करेगा, ब्रिज का token बनेगा, इनका एक ब्रिज बनेगा। एक तरफ तो उसके ऊपर BRC 20 के token ब्रिज होंगे और दूसरी तरफ जो ERC 20 के token आपस में ब्रिज होंगे। मतलब BRC 20 के ऊपर काफी सारे token आज की डेट में है, लेकिन उनका एक USECASE यहाँ पे बनने के लिए आ रहा है और वो VMPX का जो ब्रिज होगा वो उनको एक USECASE देगा। उस USECASE में क्या होगा, अगर कोई BRC twenty के ऊपर कोई token है और उसके ऊपर token से रिलेटेड USECASE लाना मुश्किल है तो वो अपने token को इथेरियम चेन के ऊपर डिप्लॉय कर सकता है। अब वो डिप्लॉय करने के लिए बाद जो ब्रिज जो यूज होगा वो VMPX का ब्रिज के अंदर लिक्विडिटी प्रोवाइड करवा के वो VMPX का ब्रिज यूज कर सकता है, ठीक है। तो जो भी token BRC से ERC 20 के बीच में आना चाहता है तो वो token कहीं ना कहीं इजीली आ सकेगा VMPX के जरिए, और उसके ऊपर जो शायद फीस लगने वाली है वो VMPX की लगेगी अगर इन्होंने एक VMPX को USECASE दिया। मोस्ट ऑफ the bridges के पास ऐसा कोई USECASE नहीं है कि VMPX या कोई और उनका ब्रिज का कोई token यूज होता हो उनके लिए, लेकिन कहीं ना कहीं अगर इन्होंने किया ऐसा तो बहुत हाइप क्रिएट होगी, अगर नहीं किया तो भी ठीक है, तो उस ब्रिज का एक जो नेटिव token हो जाएगा, that's it. और इसकी जो हाइप है वो आने वाले टाइम में बढ़ेगी और BRC twenty से ERC twenty के बीच का जो कनेक्शन है ये पैदा करते हैं। तो कहीं ना कहीं आज नहीं तो कल इसकी जो बड़ी हुई कम्युनिटी जो होल्ड करके बैठी हुई है इनका token, तो वो token काफी अच्छी हाइप पकड़ेगा, because जो कम्युनिटी बेस्ड token हो, होता है वो बहुत अच्छी एक हाइप पकड़ता है जब भी बुलरन आता है। तो कम्युनिटी इनकी छोटी नहीं है, xen इकोसिस्टम की सारी कम्युनिटी को पता है कि VMPX क्या है। मोस्ट ऑफ the जो है इंडियन जो यूट्यूबर है वो बात नहीं करते, लेकिन मैं आपसे काफी सारे ऐसे token डिस्कस करता हूं जो, जो थोड़े से डिफरेंट होते हैं, जिनकी टोकनोमिक्स होती है, जो लो कैप होते हैं, और लो कैप के होने के साथ साथ उनका एक USECASE भी या तो होता है या आने वाला होता है, ठीक है। मैं कुछ ना कुछ खास चीज होने वाली होती है तभी मैं आपसे कहता हूं। अब बहुत सारे token है जो ऑलरेडी मार्केट में दस एक्स, पंद्रह एक्स, बीस एक्स हो चुके हैं। ऐसी कंडीशन में आपको कौन सा token देखना चाहिए? ऐसी कंडीशन में आपको VMPX token को नहीं भूलना चाहिए, because VMPX एक अपने आप में यूनिक चीज लेके आ रहा है। अब इसका एक और फंडा एक और देख लेते हैं हम। ये एक तो BRC twenty के ऊपर है और ERC twenty के ऊपर है, दोनों पे एडॉप्शन लेवल इसके बढ़ सकता है, because bitcoin की चेन के ऊपर एडॉप्शन लेवल बहुत बढ़िया है ऑलरेडी, और सारे जो BRC twenty से रिलेटेड काफी लोग हैं वो VMPX को अच्छी तरह जानते हैं। jacklevin को जानते हैं तो वो VMPX को भी जानते होंगे, ठीक है। अब ERC twenty के ऊपर भी आपको पता है कि वेल्स आते हैं, क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज्ड वे में ये जो चीजें को एक्युमुलेट करते हैं, जो वेल्स करते हैं एक्युमुलेट करते हैं, उसके बाद उसके बाद उसके बाद एक हाइप क्रिएट होती है। तो BRC twenty और ERC twenty को मैं एक जैसा ही समझता हूं। मोस्ट ऑफ the Wales है वो इन दोनों चेन को यूज करके किसी भी token की हाइप बढ़ाएंगे और बढ़ाते आ रहे हैं, ठीक है। BRC twenty की हाइप को तो आपको पता ही है, ERC twenty की भी हाइप जो है वो भी आपको पता होनी चाहिए। मोस्ट ऑफ the well होती है वो ERC twenty के token में इंटरेस्टेड होते हैं, because ERC twenty के ऊपर फीस होती है, वो तो फीस दे देते हैं, लेकिन छोटे-छोटे जो रिटेलर होते हैं वो फीस तो देते हैं, वो लॉन्ग टर्म के लिए उसको होल्ड करते हैं। वो बार-बार उनको पता है कि बार-बार token को स्वैप नहीं करेंगे और फीस ना देने के बजाय वो token को होल्ड करना ज्यादा पसंद करेंगे, ठीक है। तो वो तो होल्ड कर लेते हैं, वेल आते हैं, वॉल्यूम बनाते हैं और वो अपना पैसा बना के वो निकल जाते हैं वेल्स, लेकिन छोटे रिटेलर होते हैं वो फंस जाते हैं। तो ERC 20 और BRC 20 की चेन दोनों की दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जाते हैं इसका दूसरा पहलू, एक तो मैंने इसका बता दिया इसका क्या USECASE होने वाला है। आप इसकी वेबसाइट पे भी बड़े ध्यान से पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ जाएगा। लेकिन मेरे वीडियो से मेरे हिसाब से आपको क्लियरली सही से समझ में आ जाएगा। यहाँ पे यह भी लिखा हुआ है कि holder of VMPX token can earn yield, तो इसके ऊपर जो है प्रोवाइड करेंगे लिक्विडिटी, जो, आ, VMPX के जो होल्डर होंगे वो प्रोवाइड लिक्विडिटी अगर करते हैं इनके ब्रिज के ऊपर तो कहीं ना कहीं वो कुछ ना कुछ यील्ड अर्न करेंगे, इंटरेस्ट गेन करेंगे। तो BRC 20 और ERC 20 का जो रेशो होगा यहाँ पे 1.1/1 लिखा हुआ है। इसके अंदर हाइप क्रिएट होते हुए आप भी कुछ टाइम के बाद देखोगे। तो दोस्तों डिस्क्लेमर के हिसाब से किसी भी तरह का कोई भी token लेने या बेचने का मैं किसी भी तरह का कोई एडवाइस नहीं करता। ये जो भी जो मेरे वीडियो होते हैं वो स्टडी बेस होते हैं। मैं क्लियरली आपको बता दूं कि डिस्क्लेमर के हिसाब से ये इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह का कोई token के बाय या सेल करने की कोई सलाह नहीं है। जो भी token आप बाय या सेल करो अपने ही हिसाब से करो, अपने नजरिए से करो, अपनी एक स्टडी करने के बाद ही करो, ठीक है। ये मेरा जो कंटेंट है, मेरा वीडियो बिल्कुल स्टडी बेस है, इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो VMPX के ऊपर दोबारा आते हैं दोस्तों। एक मैंने वेबसाइट के ऊपर तो मैंने आपको बता दिया कि ये जो token है ये मिंट करके आया था, मतलब लोगों ने इसको मिंट किया था और मिंट करने के बाद अब ये token आप डायरेक्ट MEXC से भी बाय कर सकते हो। और BRC 20 का जो token है, मैं आपको ये सलाह दूंगा अगर किसी ने बाय भी करना है या नहीं भी करना, वो उसको ERC 20 पे ना बाय करके वो BRC 20 पे ही आप इसको देख सकते हो, क्योंकि ERC 20 के ऊपर थोड़ी सी मैनिपुलेशन वो है MEXC exchange की, because MEXC exchange, uh, withdrawal तो दे देता है ERC 20 में, लेकिन वो डिपॉजिट करने का ऑप्शन नहीं देता, तो कहीं ना कहीं आप उस लेवल पे जाके फंस सकते हो, कहीं ना कहीं आपको हैवी फीस देनी पड़ सकती है फ्यूचर में। अ, तो आपको अगर कुछ भी खरीदना है तो आप BRC 20 को देख सकते हैं। हैवी फीस तो इसके ऊपर भी हो सकती है, लेकिन आपको एक एक्सचेंज दूसरी जिस जिस एक्सचेंज के ऊपर ये लिस्टेड है वो एक्सचेंज आपको एक फैसिलिटीज देती है कि वहां पे स्वैप कर पाओ, ठीक है, वहां पे स्वैप कर पाओ या किसी और दूसरी जगह भेज पाओ। फीस तो बिटकॉइन में होगी लेकिन वो भी थोड़ी सी ज्यादा ही होगी, लेकिन मैं मुझे ऐसा लगता है कि ERC 20 की फीस वो BRC से ज्यादा ही होगी, ठीक है। एनीवे, तो ये जो इकोसिस्टम है वो मैंने आपको समझा दिया। किसी भी तरह का कोई भी आपको इसके अंदर कोई डाउट हो तो मेरे से पूछ सकते हो, कमेंट कर सकते हो, कोई बात नहीं। अब चलते हैं इसके प्राइस एक्शन के ऊपर।
दोस्तों जैसा मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इसका जो token का जो पूरा टोटल सप्लाई है वो 108 मिलियन के आसपास है। अब एक चीज और निकल के आती है, अगर आप ERC 20 के ऊपर जाओ जब भी हम वहां पे 108 मिलियन लगती है, और अगर आप BRC 20 के ऊपर जाओ तब भी 108 मिलियन के आसपास आपको यहाँ पे दिखेंगे। लेकिन अगर आप इनकी जो कंफर्मेशन अगर चाहिए तो इनके टेलीग्राम में जाके आप इनसे पूछोगे तो 108 मिलियन टोटल ही सप्लाई VMPX की बताएंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि या तो ये जब इनका इनका जो ब्रिज आएगा या तो ये एक्स्ट्रा token जो भी होगा वो हटा देंगे या ये कर देंगे बर्न उसको। तो एनीवे anyway, तो ये जो क्लेम करते हैं, ये जो बोलते हैं, इनकी टीम वो बोलती है कि टोटल जो सप्लाई है, जो मैक्सिमम सप्लाई है वो 108 मिलियन से एक token भी फालतू नहीं होगी, चाहे वो ERC 20 पे हो चाहे वो BRC 20 पे हो। आपको इससे अलग कोई आइडिया हो तो मुझे कमेंट कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब BRC 20 का जो token है अगर वो यहां पे देखेंगे वो गेट डॉट I ओ के ऊपर है, बिट गेट के ऊपर है, असेंडेक्स एक्सचेंज जो बिटमेक्स एक्सचेंज है उसके ऊपर है, हॉट कॉइन ग्लोबल करके काफी सारी एक्सचेंज के ऊपर है दोस्तों, अपने हिसाब से आप देख लेना, ठीक है। अब ये जो इसका जो ऑल टाइम हाई भी हम देख लेते हैं यहाँ पे कि ऑल टाइम हाई कितना गया है। टाइम हाई देखें तो ऑल टाइम हाई जो इसका गया है 17 सेंट के आसपास गया है। तो 17 सेंट अगर गया ये अब फिलहाल कितना जा सकता है, अभी फिलहाल 4 सेंट के आसपास है। और 4 सेंट के आसपास अगर इसको आप एक्युमुलेट करते हो तो फ्यूचर में इनका जो प्लान है वो एक बड़ा प्लान है। ये छोटे मोटे खिलाड़ी नहीं लग रहे मेरे को किसी भी एंगल से। ये इनका जो token है बहुत इजीली अगर ये 500 से 1 बिलियन की मार्केट कैप अचीव करते हैं, इनका जो token है 5 डॉलर से 10 डॉलर के बीच में आपको दिख सकता है कहीं ना कहीं। तो आप इसमें हिसाब लगा सकते हो कि इस token के अंदर कितनी पोटेंशियल हो सकती है। एक तो इसका जो विजन बड़ा है नंबर एक, दूसरा जो इनका जो token का जो प्राइस है वो काफी नॉर्मल है 0.04। इनकी जो सप्लाई है वो बिलियन में भी नहीं है, इनकी सप्लाई मिलियन में है, वो कितनी है 108 मिलियन के आसपास, ठीक है। और बाकी रही कम्युनिटी की बात, कम्युनिटी की इसके पास कोई कमी नहीं है। और चौथी, ये मेरा जो token है मेरी प्रीमियम की लिस्ट का है। आपको मैं क्लियरली बता दूं कि ये मेरे प्रीमियम की लिस्ट का है। मेरे सारे प्रीमियम मेंबर्स ने ऐसे काफी सारे token होल्ड करके रखे हुए हैं, ठीक है। अगर आप भी मेरी प्रीमियम ग्रुप के अंदर शामिल होना चाहते हो तो मुझे एक मैसेज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उस इस token के अंदर वो पोटेंशियल है जो आपको 30x भी दे सकती है, 40x भी, लेकिन इसका जो ऑल टाइम हाई जो प्राइस मैं प्रेडिक्ट करता हूं, मुझे ऐसा लगता है कि पांच डॉलर से दस डॉलर के बीच में कहीं जाके इसका प्राइस सेट होगा। अगर इसका जो प्राइस इसके आसपास सेट होता है तो ये इजीली आपको एक अच्छा बुलरन के अंदर एक अच्छा प्राइस दिखाएगा, बिकॉज ये वो वाली कम्युनिटी नहीं है जो मीम token की होती है, ये वो वाली कम्युनिटी नहीं है जो इथेरियम की होती है बहुत बड़ी, लेकिन कुछ ना कुछ इसके अंदर ऐसा है कि इसके होल्डर हैं वो काफी मजबूत हैं इस वक्त और काफी लंबे समय से इसको होल्ड कर रहे हैं। बस एक कमी क्या है, छोटी सी कमी वो है इसकी एक अनाउंसमेंट आने वाली है और इसकी जैसे ही इसकी जो x1 ब्लॉकचेन की अनाउंसमेंट आएगी, आएगी उस, क्या पता उसके अंदर कोई ना कोई इसका USECASE निकल के सामने आए। और अगर उसके साथ साथ ये VMPX का भी जो ब्रिज है उसका इंट्रोडक्शन भी देते हैं तो उस वहां पे भी एक हाइप क्रिएट होगी। काफी लोग VMPX को जानते नहीं है, लेकिन आज मेरे वीडियो देखने के बाद उनको यह पता चल जाएगा कि VMPX जो है token काफी अच्छा हो सकता है और कहीं ना कहीं ये क्या काम कर रहा है इसके बारे में उसको जानकारी हो जाएगी। फिर भी कोई डाउट होता है आपको किसी भी तरह का तो आप VMPX के बारे में कमेंट कर सकते हो मेरे चैनल के अंदर, और लाइक एंड सब्सक्राइब अगर आपको अच्छा लगे तो जरूर करिए, ठीक है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, ये छोटा सा वीडियो था, किसी भी तरह का कोई भी वीडियो के ऊपर कोई भी टॉपिक हो, cryptonic1 और वो token का नाम लिख के आप देख सकते हो, क्या पता वो वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया हो आपके लिए और आपको वहां से कुछ नॉलेज गेन हो जाए, ठीक है। तो ये छोटा सा वीडियो था, आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, have a good one, take care and bye bye.